UP TGT PGT vacancy के फॉर्म अगर आपने भी 2022 में भरे थे और डेढ़ सालों से अब इंतज़ार ही चले जा रहा है कि कब ये एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, कब हमें हमारा रिज़ल्ट मिलेगा, कब नौकरियाँ मिलेंगी, तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज कुछ बहुत ज़रूरी एक टाइमलाइन हम यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं। कुछ चेंजेस हैं जो हमें आयोग की तरफ से होते दिख रहे हैं, एग्ज़ाम पैटर्न में चेंज देखने को मिल रहा है, साथ ही साथ जो है कहीं ना कहीं अब 2024 में ये एग्ज़ाम होता भी दिख रहा है। तो ये प्रक्रिया कैसे चलेगी, क्या होगा, वो सब मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं, बात करेंगे इस बारे में कि हमारे ये जो नया आयोग जो जिसको स्थापित किया गया है, इसके बोर्ड मेंबर्स कब तक चूज़ किए जाएंगे। एक बार चेयरपर्सन बोर्ड मेंबर्स आ जाते हैं तो कब तक ये अपनी प्रक्रिया शुरू करेंगे, किन एग्जाम्स को सबसे पहले टारगेट करेंगे, उसमें हमारा जो TGT PGT exam है क्या गिवन नंबर ऑफ वैकेंसीज पे ही वो एग्जाम कंडक्ट होगा या फिर फिर से फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया शुरू करके नई जो है एडमिशन्स को जो है यहाँ पे सपोर्ट दिया जाएगा, और इन सब के बाद फाइनली हमें कब तक जो है ये एग्ज़ाम होता दिखेगा, इन सभी बातों पर हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को बताना चाहती हूँ कि 2022 जून में उत्तर प्रदेश ने TGT PGT के कुछ 4000 वैकेंसीज एडवर्टाइज की थी। अब although original number of vacancies हमारे पास 19,000 थी, लेकिन ये सोचने वाली बात है कि 4000 वैकेंसीज एडवर्टाइज की गई, जिनके अगेंस्ट तकरीबन तकरीबन एक महीने में 13 लाख से ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरे। अब इसी बीच ये इनका जो आयोग है उसको डिसॉल्व करके उसको रीइंस्टेट किया गया और फिलहाल प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आवेदन मांगे जा चुके हैं इस आयोग के चेयरपर्सन और बोर्ड मेंबर्स को स्थापित करने के लिए। ये जो डेट है आखिरी, ये आवेदन की 15 जनवरी तक है। उसके बाद कहा जा रहा है 10 से 15 दिन लग जाएंगे इन बोर्ड मेंबर्स को एस्टैब्लिश करते करते। एक बार ये बोर्ड मेंबर्स अपनी सीट पर आ जाते हैं, जिस जो आप मान के चलो कि जनवरी एंड या फरवरी फरवरी बिगिनिंग तक होगा, तो उसके बाद सबसे पहला मुद्दा जो यहाँ पे उठेगा वो उठेगा इन भारी बम्पर वैकेंसीज का। और इन वैकेंसीज में सिर्फ TGT PGT ही क्यों, असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज भी हैं जिन पर चर्चा परिचर्चा होगी। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा फॉर्म असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज के अगेंस्ट भरे गए और 13 लाख से ज़्यादा फॉर्म TGT PGT की वैकेंसीज के अगेंस्ट भरे गए। तो ये जो बम्पर लेवल की वैकेंसीज हमें सामने दिख रही हैं, नए आयोग का सबसे पहला काम यही होगा कि वो इन लंबित वैकेंसीज पर चर्चा करें, रोशनी डालें और इनके एग्जाम को कंडक्ट करवाने की बात करें। अब ये एग्ज़ाम जो है अगर कंडक्ट होगा तो एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा? तो एग्ज़ाम पैटर्न के लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ, नया एग्ज़ाम पैटर्न लागू हो चुका है। बहुत ही जल्दी हमें नंबर ऑफ डिवीजन डिवीजन जो है मार्क्स का वो मिल ही जाएगा। लेकिन ऑल ओवर इंडिया में जो exam pattern generally TGT PGT का फॉलो होता है, यूपी में अब से वही लागू कर दिया गया है। अब से पहले यूपी के TGT PGT एग्जामिनेशंस में आप सिर्फ और सिर्फ अपने कंसर्न सब्जेक्ट के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते थे, लेकिन अब बाकी TGT PGT पेपर्स के अकॉर्डिंगली आप एक जनरल पेपर पहले जो है देंगे, उसके क्वेश्चंस को आंसर करेंगे, फिर आप अपने कंसर्न सब्जेक्ट पे जाएंगे। ये जनरल पेपर ऑफ कोर्स अगर आपने और स्टेट के टीजीटी पीजीटी या केवीएस एनवीएस की तैयारी की है तो आप जानते हैं किस तरीके के सवाल बनते हैं। General English, general Hindi, GK, reasoning, maths, ICT, ये कुछ क्वेश्चंस, पेडागॉजी, यहाँ से आपके सवाल बनते हैं। अब एग्जैक्टली डिवीजन क्या रहेगा इन नंबर्स का, वो हमें अभी जो है आयोग की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन उसकी बाकी है। आयोग की तरफ से जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाती है ये जानकारी भी हमें मिल जाएगी। और ये कहीं ना कहीं दो महीने में होता दिख रहा है, क्योंकि फरवरी में जब ये नया आयोग बैठेगा और ये नए मेंबर्स जब अपनी पहली मीटिंग्स करेंगे तो एग्ज़ाम पैटर्न का चेंज ऑलरेडी उनके पास है और तेरह लाख लोग ऑलरेडी फॉर्म भर चुके हैं। तो अब काम उनके पास कोई और बचेगा नहीं, काम होगा एग्ज़ाम करवाने का। यहीं से कुछ सेट ऑफ व्यूअर्स हैं जो खुश भी होंगे कि ये जो चार हज़ार वैकेंसीज हैं इनके अगेंस्ट हम तेरह लाख लोग जो हैं सीट्स के लिए कम्पीट करेंगे। अब कुछ ऐसे भी लोग होंगे इसमें जिनका मूड बनाया अभी अभी कि नहीं यूपी टीजीटी पीजीटी का फॉर्म हमें भी फिल करना चाहिए था, हमें भी एग्जाम जो है देना है, और दो हज़ार चौबीस में अगर हो रहा है तो कहीं ना कहीं ये मौका हमें भी मिलना चाहिए। बिल्कुल जायज़ सी बात है, मुझे लगता है आपको मौका मिलना चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए। क्यों, वो मैं आपको जो है एक बार यहाँ पे बता देती हूँ। अभी आप देखिए, उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी की कुल उन्नीस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज एक्चुअली वेकेंट थी, जिनके अगेंस्ट इकतालीस सौ समथिंग वैकेंसीज ही एडवर्टाइज की गई। अगर फिर से फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया शुरू कर देते हैं, आवेदन फिर से मांग लिए जाते हैं, ठीक है, अब सॉरी आपकी वैकेंसीज के अगेंस्ट आपकी जो फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया फिर से शुरू हो जाती है, आवेदन की प्रक्रिया अगर फिर से शुरू हो जाती है, मान लो एस्टिमेट लगा लो कि उन्नीस हज़ार में से चलो चार हज़ार नहीं, कम से कम बारह हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार भी अगर वैकेंसीज अब री एडवर्टाइज अगर होती हैं, तो पहले जहां एक कैंडिडेट के लिए पर सीट कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा था, अब सीट्स बढ़ जाने से आपके पास वो कंपटीशन कम हो जाएगा। मैं आपको बताती हूँ क्यों, बिकॉज इस एक साल में कोई दस बारह लाख लोग नहीं आ जाएंगे नए जो एग्ज़ाम करना चाहेंगे। एक लाख नए फॉर्म भर लेंगे, दो लाख नए फॉर्म भर लेंगे, मैक्सिमम क्या तीन लाख नए फॉर्म भर लेंगे, लेकिन जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो प्रोपोर्शन में ज़्यादा है। मतलब अगर आप पुराने कैंडिडेट हैं, नए कैंडिडेट हैं, मुझे लगता नहीं आप नुकसान में हैं। प्रोपोर्शन आप देखो तो कहीं ना कहीं आपके पास अब चांसेस ज़्यादा हैं अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का, क्योंकि पर सीट जो नंबर ऑफ कैंडिडेट है वो वहाँ पे रिड्यूस होता दिख रहा है, ठीक है। और इस एक साल के भीतर इतना भी हाई नंबर हमें जो है न्यू न्यू एप्लीकेंट्स का नहीं देखने को मिलेगा फॉर श्योर। तो आप मान के चलो कि आप एक सेफ जोन में हैं।
अब नया एग्ज़ाम पैटर्न आ जाएगा, नए एग्ज़ाम पैटर्न के साथ हो सकता है नई पोस्ट एडवर्टाइज हो जाए, हो सकता है ना हो। एनी हाउ आपको इस बीच में क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको बस इतना सा काम करना है कि ये जो दो महीने हैं, है ना, दो महीने से पहले पहले अगर तो आपने फॉर्म पहले ही भर दिए हैं तो अपनी पुरानी नॉलेज को ब्रशअप कर लें, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप लोग एक डेढ़ साल से बहुत ही ये जो लैग या लिम्बू की सिचुएशन होती है ये किसी के लिए भी कंफर्टेबल नहीं होती। स्पेशली एज अ स्टूडेंट अगर आपको दिख रहा है कि एग्ज़ाम कहीं नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं हम उस पढ़ाई के मोड से भी हट जाते हैं। अब आपको क्या करने की ज़रूरत है, ये दो महीने के टाइम पीरियड में ना कि सिर्फ अपने कंसर्न सब्जेक्ट पे अपनी मास्टरी बनानी है, साथ ही साथ इंडिया में दूसरे जो टीजीटी पीजीटी एग्जाम्स होते हैं स्टेट या नेशनल लेवल पे, उनके जनरल पेपर को उठा के देख लो, उनके पैटर्न को समझो वहाँ से भी, क्योंकि अब आपके सवाल बनेंगे। ये तो लागू हो ही चुका है, तो पक्का ही अब है ना, तो ये काम आप लोगों ने कर लेना है। अब क्या नए लोगों को इंतज़ार करना चाहिए, क्या जो न्यू एप्लीकेंट्स हैं उनके लिए वो पोस्ट खुलेंगी या नहीं खुलेंगी? देखो ये कहानी हमें अब मार्च में पता लगेगी, तो इसके बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहती हूँ, क्योंकि ये अब नया जो बोर्ड है वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा वो हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन आ, मैं अगर इंडिया में दूसरे स्टेट्स की कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूँ, अगर कहीं पे भी नए बोर्ड मेंबर्स इंस्टेट किए जाते हैं किसी कमीशन में, ये हमने झारखंड में देखा, ये हमने बिहार में देखा, मैंने हरियाणा में ये होते देखा है, कहीं पे भी अगर एग्ज़ाम पैटर्न बीच में चेंज हो गया या फिर नए कमीशन को इंस्टेट कर दिया गया या नए बोर्ड मेंबर्स को इस्टेब्लिश कर दिया गया, ऐसे में जनरली पोस्ट री एडवर्टाइज होती हैं। अब अक्टूबर 2024 में हमारे पास नेशनल लोकसभा इलेक्शंस भी सामने खड़े हैं और 19,000 वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दिख रहा है कि शायद ये जो नए नए बोर्ड मेंबर्स आएंगे ये एक नई विजन, नई एनर्जी और नए कमिटमेंट के साथ आएंगे। चांसेस हैं कि पोस्ट बढ़ जाए, लेकिन अगेन ये एक सिर्फ प्रोजेक्शन है जो हम कर सकते हैं, ये कोई प्रिडिक्शन नहीं है। प्रिडिक्शन अभी कोई नहीं कर सकता। ये सारी कहानी हमें मार्च में क्लियर होगी, ठीक है ना। तो मार्च में आप मान के चलो कि एक नई नोटिफिकेशन 2024 में यूपी की तरफ से आती दिख रही है, चाहे पुरानी वैकेंसीज के अगेंस्ट वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएं, चाहे वो नए लोगों को मौका दें। एग्ज़ाम पैटर्न में तो बदलाव आ ही चुका है, अब आपको इस नए एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग ही पढ़ना पड़ेगा। तो ये जानकारी तो चलो मैंने आपको दे दी, लेकिन as an educator, as your well wisher, as your mentor, मैं एक और बात आपको कहना चाहती हूँ और वो ये है, क्योंकि मैंने खुद पिछले साल बड़ी शिद्दत से UP TGT PGT English के बैचेस को पढ़ाया था और बहुत ही भारी मात्रा में पढ़ाया था, बच्चे बहुत सारे थे मेरे उस बैच में और मैं काफ़ी पर्सनली कनेक्ट भी किया था मैंने उन बच्चों के साथ। तो अब एक चीज़ जो मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ वो ये है कि अब आप सिर्फ अपने सब्जेक्ट पे रिलाई नहीं कर सकते हैं क्वालिफिकेशन के लिए, अब आपको जनरल पेपर की तैयारी भी करनी पड़ेगी।
एंड I am sure कि अगर आप सिर्फ यूपी की तैयारी कर रहे थे तो शायद आप अभी तक इस पैटर्न से वाकिफ़ नहीं होंगे। कोई भी ऐसा कैंडिडेट जिसने K V S, N V S, D triple S B, Bihar, Jharkhand कहीं और का एग्जाम दिया है, वो जेन-, वो डेफिनेटली जनरल पेपर की तैयारी कर रहा होगा, लेकिन यूपी का बच्चा शायद नहीं कर रहा है। तो उन बच्चों को अब क्या करना चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो, पहली बात तो मैंने आपको बोली दो महीने बैठना नहीं है, अपनी पुरानी नॉलेज को ब्रश अप कर लो। साथ ही साथ नया ये जो जनरल पेपर है, जनरली मैं आपको बता देती हूँ, इसमें general English, Hindi, logical reasoning, mathematical ability, GK, ICT की नॉलेज, पेडागॉजी, ये सेवन टॉपिक्स हैं जहाँ से क्वेश्चंस बनने के चांसेस रहते हैं। रेशो नॉर्मली रहता है फोर्टी सिक्सटी का, अ, कि फोर्टी परसेंट जो है आपकी वेटेज वो आपके फर्स्ट पेपर की, जनरल पेपर की होगी, सिक्सटी परसेंट वेटेज आपकी कंसर्न सब्जेक्ट की होगी। कई जगह ये क्वालिफाइंग नेचर में आपको थोड़ा सा जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी भी दे सकते हैं, जैसे बिहार में हमें इस बार देखने को मिला था, सॉरी, ई एम आर एस में हमें जो है इस बार देखने को मिला था। तो, अ, उस हिसाब से अगर हम देखें तो आप एक छोटा सा काम करें, अ, वीडियो के नीचे एक लिंक मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रही हूँ, इस लिंक पे क्लिक करके ये आपको एक गूगल फॉर्म तक ले जाएगा। गूगल फॉर्म में अपनी डिटेल्स भर दो, हम आपको हमारी तरफ से जनरल पेपर का जितना भी फ्री मटेरियल है वो सब प्रोवाइड कर देंगे, ताकि आप आराम से अपने घर के कंफर्ट में बैठ के अपनी सेल्फ स्टडी कर सकें, जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जितने भी कैंडिडेट्स ने, वो तेरह लाख कैंडिडेट्स जिन्होंने दो हज़ार बाईस में ऑलरेडी फॉर्म्स भर दिए हैं, I am sure and I know कि उन लोगों की अपने कंसर्न सब्जेक्ट की तैयारी अच्छी है। थोड़ा सा भूल गए होगे, थोड़ी सी मिट्टी लग गई होगी उसके ऊपर, तो कुछ नहीं करो, उसको ब्रश अप कर लो ये दो महीने, और साथ ही साथ हमारे दिए फ्री कंटेंट से अपने जनरल पेपर की तैयारी साथ साथ जारी रखिए। इसी बीच अगर आप बैचेस के साथ जुड़ना चाहते हैं, नए बैचेस अगर आप चाह रहे हैं कि नए बैचेस, लाइव बैचेस बने जहाँ पे इनकी तैयारी फिर से ज़ीरो से करवाई जाए, या अगर आप हमारे पुराने वीडियो कोर्सेज के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको मेरी स्क्रीन के नीचे एक नंबर फ्लैश होता दिख रहा होगा, इस नंबर पे कॉल करिए। UP TGT PGT रिलेटेड सभी बैचेस की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। बैचेस से जुड़ने के लिए ये नंबर है। उसके अलावा free content, free study material के लिए अपने ये लिंक पे क्लिक करके इन्फॉर्मेशन ज़रूर भर दीजिएगा, आपका मेल आईडी हमारे पास आ जाएगा और हम अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश करेंगे आपके लिए इस जर्नी को बहुत ही आसान बनाने की। बाकी आ, बहुत अच्छा लग रहा है, डेढ़ साल बाद फाइनली एक उम्मीद की किरण दिख रही है आपको भी, हमें भी। तब तक बने रहते हैं, प्रोसेस बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। मार्च में ये पेपर कहीं ना कहीं, ये वैकेंसी, इसकी नोटिफिकेशन कुछ ना कुछ आती दिख रही है और ये पेपर अक्टूबर से पहले पहले होता दिख रहा है। तो all the very best my dearest learners. I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो हिट द लाइक बटन. आपका इसके बारे में क्या कहना है वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके व्यूज़ इसके बारे में जानना चाहूँगी। और इसी और वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे यूट्यूब चैनल teachers adda 247 को। Thank you.